बढ़का समचार के बाद अब्बे रहो गए है खबर 36 के हैं अकलतरा ले लगे गाउं कटगरी मा अनोखा बारात निकलेस जिमा दुलहा बैला गाडी मा सवार होके निकलेस जिला देखे वर गाउं मा हुजूम उमड पडेस साधी काडला घलो 36 गड़ी मा छपवाए गए रही है युवक एमे तक के पढ़ाई करे है फिर ओह बैला गड़ी और गड़वा बाचा मा बाराज जाके फैसला खुद करे है ए बारे मा युवक के कहना है कि 36 गड़ के चिनहारी परंपरा है जिनला निभाना चाहिए अब वो है 36 गड़ के माटी ले चुड़े हुए हैं जिन जदका भी पढ़ लिख लेवाए तब वो ले 36 गड़ के परंपराला नहीं भूलें मतलब मन माइक बात ने जिकाबर के माटी के जूड़े हुए आदमी हैं और देखिए ता आज के जुन हमार युवक पिड़ी हावारे है अब दिनों देने संस्कृति हावा है वाल अब लाज जाते हैं तो मैं यह सुचे कि मुझा होई है यहां तक कि मुझा साधी काड़ हावा है आपन देखे हुए तो अधिकतर आदमी निकारती कोई डीजे बाजा बैंड बाजाना उपियोग मुलाते घर वा बाजा बाजा तो देखिए ता जिसे आपन जानाता हो कि जुन घड़वा बाजा हो यह हमार एक परांपरक है हमार संस्कृति के अंतर गता तो इही मन मुझा रहे हैं कि जो मु परिवार वाले मन के कहना है कि हमार बहुत अच्छा लगत है कि यह हमार पुराना परंपरा है जिनला कई बचर पहली हमर ले बड़े सियानमन चला थे विती रिवाज को देखते हुए हमारे मन में आया कि क्यों ना ऐसा प्रेम संबन बनाया जाए यह भी बात ठीक रहे गिया ऐसा करते हमने इसका रिश्का रहे है मैं अभी विभीन प्रकार की साउंड सर्विस आगे हैं डीजे ऐसे अभी पुराने हैं के गणवा बाजा इसमें आप शाली कर रहे हैं आप कैसे खुसी आ रहा है कैसे मन में कैसे आ जिए हम तो बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि हम इसमें आज के आधुनी की मतलब यूट में भी जी रहे हैं और पुराने पध्धती से भी जी रहे हैं इसलिए हमने दोन पक्छा कुंदी अनुखा बिहावले लोगन मन कहीस कि रिती रिवाजला देखत हुए हमर मानना है कि काहे न ए जुन्ना परंपरा मही जम हमों बिहावला करे जाए जाए जांजगीर ले डिजिटल रिपोर्टर आशीश कश्यप के रिपोर्ट